Hello everyone, welcome back, this is Jogendra Kumar Nagar. इस वीडियो में हम बात करेंगे जो Icar का एग्ज़ाम कंडक्ट किया जा रहा है एनटीए के द्वारा, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा। आपने अभी जस्ट एग्ज़ाम अटेंड किया होगा नीट यूजी का, जिसके अंदर एमबीबीएस और बीडीएस के लिए एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया था। ये जो होता है ये Agriculture फील्ड से रिलेटेड होता है। इसमें क्या है कि एनटीए को एक जिम्मा सौंपा गया है जिसमें Icar के जो एग्ज़ाम है उनको कंडक्ट कराया जाएगा। इनमें से पहले क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको याद रखनी है, जो सबसे इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम, अ, इसमें कराए जा रहे हैं एनटीए के द्वारा, वो कौन-कौन से हैं। यहाँ पे इसमें लिखा गया है कि ये जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है ये इनवाइट करता है, inviting online application form for Icar entrance examination 2022। इसमें कौन-कौन से आपके एग्ज़ाम है जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हो, कौन-कौन से? एक तो यूजी एग्ज़ाम के लिए यानी AIEEA, दूसरा पीजी के लिए अप्लाई कर सकते हो, दूसरा JRF के लिए अप्लाई कर सकते हो एंड SRF के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। तो इन सबों का जो एक डेट टाइम पीरियड आया है वो सारा का सारा यही है। यानी आप सिंपल सी बात है, जब आप Icar में यूजी कर लेते हो तो Icar में आप पीजी करोगे, तो उसी के जो पीजी का फॉर्म है उसकी डेट निकली है। यहाँ पर जो Icar है वो Icar पता है आपको Indian Council of Agriculture Research के बारे में, एग्रीकल्चरल रिसर्च के बारे में डिटेल की गई है, जिसमें आगे जाके आप साइंटिस्ट रिलेटेड स्टडी करते हो Agriculture फील्ड के बारे में। ट्वेल्थ क्लास के अंदर आपने आ, कुछ साइंटिस्ट ट्वेल्थ क्लास के अंदर आपने नाइन नाइन्थ चैप्टर के अंदर पढ़ा होगा, जिसमें जया रत्ना ये सारी फसल्स के बारे में पढ़ा होगा। तो उस टाइप के जो साइंटिस्ट बनते हैं, तो फसल्स के ऊपर यानी जो हमारी जितनी भी क्रॉप्स होती हैं उनके ऊपर जो स्टडी की जाती है साइंटिस्ट के द्वारा, तो उसमें इसी के बिहाफ पे बनते हैं ना, मतलब इससे स्टडी करके आगे जाते हैं। फिर आप आज के टाइम में देखते होंगे हाइब्रिड सीड आते हैं। एक्चुअली वो हाइब्रिड सीड क्या प्रकृति ने अपने आप दे दी है? नहीं, वो ह्यूमन के द्वारा बनाए गए हैं, ठीक है। तो उस टाइप्स की जो स्टडी होती है वो एक्चुअली Icar में कंडक्ट कराई जाती है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, जो इसकी डेट है वो आपको याद रखनी है। एक महीने का आपको टाइम पीरियड मिलेगा, मतलब एक महीने से भी अप्रोक्सीमेट सेम टाइम पीरियड ही है। उनमें क्या है कि इसका ऑनलाइन सब सबमिशन फॉर्म जो है, इसकी साइट है I C R dot N T A dot nic dot in, सबसे बड़ी बात तो ये इसकी साइट है जिसको आपको हमेशा डेली अपडेट करना है। अगर आप फॉर्म भरते हो तो उसके बाद से आपको हमेशा दिन में एक बार तो साइट ओपन करनी होगी, ताकि आपको कुछ ना कुछ नोटिफिकेशन मिलता रहे, क्या न्यू अपडेट है वो आपके लिए आपकी जानकारी। तो बोलते हैं ना कि हमें एंड में किसी की मदद चाहिए, उसकी मदद चाहिए, नहीं, किसी की मदद नहीं चाहिए होती। अगर आप डेली उसकी साइट पर अपडेट रहते हो, लाइक एज नीट यूजी की साइट पर अपडेट रहो या इसकी साइट पे, तो आपके लिए और बेनिफिशियल रहेगा। दूसरा, last date of successful transaction of a fee through the credit card, ये तो इसी की लास्ट डेट है।
आगे लिखा है करेक्शन की भी डेट दे रखी है आपको, मिलेगा करेक्शन का टाइम पीरियड मिलेगा आपसे। अगर गलती से कोई चीज़ फिल हो जाती है तो, तो आप वो गलती ना करें। जब फॉर्म भरो तो फिल होने के बाद एक बार चेक करें, क्योंकि रिव्यू के लिए भी आता है ना फॉर्म, तो रिव्यू के टाइम पीरियड में आप हर चीज़ को नोट नोटिस कर लें। आपके फादर मदर मैन, उनके नेम स्पेलिंग मैन है, आपके डेट ऑफ बर्थ मैन है, आपका नेम फुल जो जिस हिसाब से, जैसे कुछ लोग हैं अपने नाम के पीछे कुमार नहीं लगाते या फिर शर्मा नहीं लगाते, लेकिन वो वहाँ लगा देते हैं, तो उस चीज़ का भी थोड़ा ध्यान रखना है। दूसरा एग्ज़ाम ऑफ पैटर्न, हाँ ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि इसका एग्ज़ाम का जो पैटर्न है वो किस टाइप से इसमें लिखा है। एग्ज़ाम की एग्ज़ाम की डेट, सॉरी एग्ज़ाम की डेट जो है वो अभी अनाउंस नहीं की गई है, वो बाद में इसी की साइट पे अनाउंस कर दी जाएगी। सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट कि मोड ऑफ एग्जामिनेशन क्या है। मोड ऑफ एग्जामिनेशन दोस्त कंप्यूटर बेस्ड है। कंप्यूटर मतलब क्या, कंप्यूटर के अंदर ऑलरेडी आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा। और सबसे बड़ी बात बोलता हूँ कि आप ये चीज़ पढ़ के तो जा रहे हो, तो इसमें ज़्यादा डिटेल नहीं पढ़ना होता, ठीक है। ICR का जब भी एग्जाम पढ़ना होता है ना, तो उसके लिए हमें कभी डिटेल में नहीं पढ़ना होता। डिटेल ऐसे नहीं कि भाई मैं फिजिक्स को बहुत रट के जाऊँगा, फिजिक्स में इतना डिटेल में नहीं पूछते यार, फिजिक्स में इतना डिटेल नहीं पूछेंगे। आपको फॉर्मूले अच्छे से पता होना चाहिए बस। ICR में फॉर्मूले के डायरेक्ट बिहाफ पे क्वेश्चन आते हैं मैक्सिमम। आप कोई भी ICR का लास्ट ईयर की कोई बुकलेट कुछ भी पढ़ी हो या फिर आपने अटेंड किया हो कभी, तो आप देखना कि उसमें आपको क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे डायरेक्ट एनसीईआरटी थ्रू, पूरे एनसीईआरटी, प्योर एनसीईआरटी मिलेगी। दूसरी चीज़, फिजिक्स के क्वेश्चन या केमिस्ट्री के क्वेश्चन तो आपको ऐसे मिलेंगे जैसे जैसे आपको डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड पूछ लिए, ठीक है। यानी जैसे केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक की बात करो तो नेम रिएक्शन डायरेक्टली पूछ लेंगे, है ना। और फिजिक्स में अगर कोई फार्मूला पूछेंगे लाइक जैसे पेंडुलम वेंडुलम के बारे में, तो उसे डायरेक्ट फार्मूला आ जाएगा, ग्रेविटी का कोई आ जाएगा, फिर इलेक्ट्रिक फील्ड का आ गया, दो तीन चीज़ के बीच में, तो वो चीज़ आपको याद रखना है। तो कंप्यूटर बेस्ड इसका टेस्ट होता है। आ, इनका एग्जाम इन्होंने पहले भी कराया था, बट इस टाइम पे एनटीए को जिम्मा दे दिया तो एनटीए शायद अच्छे से इसको कराए। दूसरा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, है ना। पैटर्न ऑफ एग्जाम आपको पता है। अच्छा, एक चीज़ इसमें लिखा हुआ है कि जहाँ आप निट यूजी का यानी इसका ए आई डबल यानी ICR का यूजी का एग्जाम अगर देंगे तो उसका एग्जाम पैटर्न आपको दो लैंग्वेज में मिलेगा, ठीक है। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर फिर दूसरी आ जाती है कि जब पीजी का एग्जाम अगर आप देंगे तो पेपर आपको सिर्फ इंग्लिश में मिलेगा। भाई पूरी आप जब यूजी इंग्लिश में पढ़ोगे तो ठीक है, क्योंकि ये होता है कि इलेवंथ ट्वेल्थ हमारी जो होती है science साइड के बच्चों की, कुछ की इंग्लिश में होती है, कुछ की हिंदी में होती है, ठीक है। तो उसके बिहाफ पे ये थोड़ा किया गया है कि इलेवन ट्वेल्थ में कुछ बच्चे हिंदी में science पढ़ते हैं, कुछ इंग्लिश में पढ़ते हैं, तो उसके बिहाफ पे निट यूजी उन्होंने हिंदी में कर दिया और निट पीजी जो वो तो फिर आप इंग्लिश पढ़ के निकल ही रहे हो तो फिर दिक्कत नहीं, तो इंग्लिश में कर दिया गया है। आपको जो यूजी है उसके लिए टाइम ऑफ ड्यूरेशन जो दे रखा है उन्होंने 150 मिनट दे रखा है। देखो टाइम बहुत कम होता है एक्चुअली इसमें, ठीक है, यानी आपको ढाई घंटे मिलेंगे वही 180 क्वेश्चन अटेंड करने के लिए। टाइम पीरियड कम है। अब देखो कॉमन सेंस यही लगानी होती है हमें कि हमें पता है कि टाइम पीरियड अगर हमारा कम कर दिया गया है तो कि क्या पता वो पेपर का लेवल भी कम कर दें। हाँ ऐसा होता है और आपको मिलेगा भी, देखना आप, ठीक है।
लेकिन ये है कि क्वेश्चन की संख्या बढ़ा दी, है ना। अब वो टाइम मैनेजमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है, Icar में टाइम मैनेजमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है। मतलब पेपर में जो क्वेश्चन का लेवल है वो इतना हाई नहीं आएगा। आप श्योरली है कि आप एनसीईआरटी पढ़ के जाओ, ठीक है, और बहुत ही अच्छा परफॉर्म करोगे। हर सब्जेक्ट के फॉर्मूले, हर टॉपिक के, मतलब सब्जेक्ट यानी फिजिक्स केमिस्ट्री की बात कर रहा हूँ, जर्नल और आ, क्या बोलते हैं, जर्नल तो नहीं, उसमें क्या होता है फिजिकल केमिस्ट्री और आ, अपनी फिजिक्स, फिजिकल केमिस्ट्री और फिजिक्स के बारे में अगर तुम पढ़ गए हो तो बहुत अच्छे से कर पाओगे। JRF का जो है वो वन ट्वेंटी मिनट का एग्जाम टाइम पीरियड है, तो आप उसके हिसाब से उसका कर सकते हो। यानी निट पीजे का एग्ज़ाम जो है वो इसका ये है। Ph.D और जो इसमें हो गया यानी JRF और SRF जो होगा, है ना, तो ये आपको मोस्टली इन चीज़ों का थोड़ा ध्यान रखना है। मैं एक्चुअली इसमें आपको बेसिक डिटेल दे सकता था कि ऐसा होता है वैसा होता है, या फिर आपको ये अपडेट दे सकता था, बट एक थोड़ा सा Icar के बारे में एक, एक डिटेल होना ज़रूरी है, जो आपको एग्ज़ाम के टाइम पीरियड में हमें क्या होता है हम याद नहीं करते या याद नहीं होता। दूसरा क्या है सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे एक और, कि आपको एनटीए की साइट से ये जो साइट है इसको विजिट करना है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस साइट को विजिट करना है, जिसमें आपको देखो इसमें लिखा है information about the eligibility, eligibility, scheme of exam, exam centre, exam timing, exam fee, procedure for the applying, ये सारी सारी डिटेल आपको इस एनटीए की जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है वो इस साइट पे मिल जाएगी। आप यहाँ से देख के इस सारी चीज़ों के बारे में अपडेट ले सकते हो। तो मुझे किसी दूसरे की ज़रूरत पड़ेगी क्या? नहीं पड़ेगी, मैं इससे पढ़ सकता हूँ। हाँ, समझ में ना आए तब दूसरे की ज़रूरत पड़ती है, बट आप खुद अपने एक अच्छे लेवल पे अच्छे से कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए आपको ये चीज़ पता हुआ है। कई बार क्या होता है कि आ, साइट जो होती है इनकी थोड़ी दिक्कत कर जाती है, तो आप कुछ टाइम पर बोलते हैं ना क्रैश कर गई साइट, तो होता है एक टाइम पे भाई बहुत सारे स्टूडेंट जो है लाखों में एक साथ में विजिट कर रहे हैं, तो उसकी वजह से क्रैश हो जाती है। दूसरा एनटीए का बाकी फिर क्या होगा, आपको कोई क्वेरी है किसी चीज़ के रिगार्डिंग, कोई क्लैरिफिकेशन करना है सर कि मान लो एग्ज़ाम डेट कब होगा या फिर उसकी काउंसलिंग कब होगी at the end end of exam, आप ये सारे क्वेश्चन आपके मन में आते हैं कि सर आ, मेरे इसमें ये गलती हो गई है, क्या मैं इसको सुधार सकता हूँ, कुछ भी चीज़ जो आपकी क्वेरी होती है या फिर आपको कोई डाउट होता है, तो उसको आप एनटीए का जो ये हेल्प डेस्क नंबर है आप इस पर कॉल करें, इन नंबरों पर कॉल करें और आप उस डिटेल को वहाँ से करें या लिख कर भेज दें एनटीए को, ठीक है। तो इससे आपका एक क्लेरिफिकेशन हो जाएगा। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको कोई क्वेरी है Icar से रिलेटेड तो ये कमेंट बॉक्स आपके लिए ही है। आपको जो भी क्वेरी है आप कमेंट बॉक्स में बोलें, और आपको कोई पर्सनली हेल्प चाहिए मेरी तो आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है।
इसमें आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। किसी भी रिगार्डिंग कोई क्वेरी हो, काउंसलिंग रिलेटेड एनीथिंग, जिस चीज़ की आपको नीड है वो आपको हेल्प की जाएगी। बाकी आप सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि आप कुछ भी चीज़ हो वो कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, लेकिन लंबी बातें हैं तो प्लीज़ मुझे व्हाट्सअप कर दें, क्योंकि चैट बॉक्स लिखते हो तो रहो, कोई दिक्कत नहीं है, बट कोई अगर लंबी क्वेरी है तो आप मुझसे व्हाट्सअप पे पूछ सकते हो। एंड थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी इस इन्फॉर्मेशन के बारे में पता लगे कि Icar के एग्जाम में कैसे क्या करना है हमें। एंड थैंक यू दोस्तों।